C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा तीन की ध्वनि पुस्तक गणित का जादू। चौदहवां पाठ, Rupey Aur Paise, पृष्ठ 188 इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर की तरफ़ दो बच्चों के चित्र दिए गए हैं। पहला बच्चा बोलता है, मैंने बहुत सारे Sikke इकट्ठे किए हैं, लेकिन मेरे पास बटुआ नहीं है। दूसरा बच्चा बोला, चलो पैसे रखने के लिए एक बटुआ बनाते हैं। कागज़ की एक शीट लें और उसको बीच से मोड़ें और खोल लें। दोनों कोनों अ और बा को इस तरह मोड़ें कि वो बिंदुओं वाली रेखा पर मिलें। अब कागज़ की शीट कुछ इस तरह दिखेगी। इसमें हमें शीट का कोना दिखाई देगा। कागज़ की शीट के ऊपरी हिस्से को पीछे की तरफ़ मोड़ें ताकि शीट का पिछला हिस्सा कुछ ऐसा दिखे, एक लिफाफे की तरह, और आगे का हिस्सा कुछ ऐसा दिखे, दो भाग में बटा हुआ। कागज़ की शीट के आगे वाले भाग को ऊपर रखें और क, ख और ग, घ वाले किनारों को इस तरह मोड़ें कि वो बिंदुओं वाली रेखा पर मिल सकें। अब ये कुछ ऐसा दिखेगा। इस पृष्ठ पर कागज़ को अलग-अलग ढंग से मोड़कर दिखाया गया है। पृष्ठ एक सौ नवासी। ऊपरी हिस्से को बिंदियों वाली रेखा के बराबर मोड़ें, जिससे ये कुछ इस तरह का दिखे। यहाँ पर दो चित्र दिखाए गए हैं। बाएँ चित्र में तिकोने की तरफ़ हिस्सा बाहर निकला हुआ है और दूसरे हिस्से में सिर्फ़ नुकीला कोना दिखाई दे रहा है। पीछे के फ्लैप को नीचे मोड़ें और अब पैसे रखने के लिए बटुआ तैयार हो गया। यहाँ पर दो चित्र दिखाए गए हैं। बाएँ चित्र में बटुए के दो भाग नज़र आ रहे हैं और दाहिनी तरफ़ के दूसरे चित्र में बटुए के कवर को खुला हुआ दिखाया गया है। पृष्ठ के अगले हिस्से में Sikke दिखाए गए हैं। इनमें 25 Paise, 50 Paise, एक रुपया, दो रुपए और पाँच रुपए के Sikke हैं। इनमें सिक्कों की छाप भी दिखाई दे रही है। अपना बटुआ अपने पैसे। अलग-अलग सिक्कों को इकट्ठा करो। एक Sikke को किसी ठीक सी जगह पर रखो और उस पर एक पतला कागज़ रखो। एक हाथ से कागज़ को तान कर पकड़ो। पेंसिल की नोक को Sikke के ऊपर कागज़ पर घिसो। धीरे-धीरे Sikke की छाप कागज़ पर उभर आएगी। छपे हुए कागज़ के Sikke को काटकर बाहर निकालो और अपने बटुए में रखो। यहाँ पर एक बच्चा Sikke की छाप कागज़ पर बनाता हुआ दिखाई दे रहा है। पृष्ठ 190।
अब कागज को काटकर कुछ Not बनाओ और हर Not पर उसकी कीमत लिखो। यहाँ पर एक रुपये, दो रुपये, पाँच रुपये, दस रुपये, बीस रुपये, पचास रुपये और सौ रुपये के Not दिखाई दे रहे हैं। पैसे का खेल। नोटों और सिक्कों का इस्तेमाल करते हुए नीचे दिए गए पैसों की रकम दिखाओ। कुछ पैसे तुम अपने बनाए हुए बटुए में भी रख सकते हो। यहाँ पर छब्बीस रुपए के लिए बीस रुपए का एक Not, पाँच रुपए का एक Not और पचास पैसे के दो Sikke दिखाई दे रहे हैं। अब आप दिए गए पैसों की रकम के लिए अपने मन से Not और Sikke बनाओ। एक, चार रुपए पचहत्तर पैसे, दो, अठहत्तर रुपए, तीन, एक सौ तीस रुपए, चार, आठ रुपए पचहत्तर पैसे और पाँच, तिरपन रुपए। हर चित्र में नोटों और सिक्कों से दिखाई गई पैसे की रकम को लिखो। यहाँ पर एक सौ रुपए का Not और दो पचास पैसे के Sikke दिखाए गए हैं, तो ये कुल मिलाकर हुए एक सौ एक रुपए। अब दाएँ तरफ कुछ Sikke और रुपए दिखाए गए हैं। अब इनकी Sankhya जोड़कर इनकी रकम लिखो। पचास रुपए का एक Not, बीस रुपए का एक Not, दो रुपए के तीन Not और पच्चीस पैसे के तीन Sikke बराबर रिक्त स्थान रुपए। पृष्ठ एक सौ इक्यानवे। बीस रुपए का एक Not, दो रुपए के पाँच Not, एक रुपए का एक सिक्का, पचास पैसे के सात Sikke और पच्चीस पैसे के पाँच Sikke बराबर रिक्त स्थान रुपए और पैसे। पाँच सौ रुपए का एक Not, सौ रुपए का एक Not, पचास रुपए का एक Not, दस रुपए का एक Not, पाँच रुपए का एक Not, दो रुपए का एक Not, पाँच रुपए का एक सिक्का, दो रुपए के दो Sikke, एक रुपए के दो Sikke, पचास पैसे के सात Sikke और पच्चीस पैसे के ग्यारह Sikke बराबर रिक्त स्थान रुपए और पैसे। सौ रुपए का एक Not, पचास रुपए का एक Not, दस रुपए का एक Not, पाँच रुपए के दो Not, दो रुपए के दो Not, एक रुपए के दो Not, एक रुपए का एक सिक्का और पच्चीस पैसे का एक सिक्का बराबर रिक्त स्थान रुपए और पैसे। पृष्ठ एक सौ बयानवे।
हम बाजार जाएँगे। यहाँ पर बाजार में एक दुकान में कुछ वस्तुएँ दिखाई गई हैं, जिनकी कीमतें इस प्रकार हैं। एक बॉल सात रुपए, एक लट्टू दो रुपए, एक कार खिलौना गाड़ी पंद्रह रुपए, एक खिलौना जिराफ छह रुपए पचास Paise, एक गुड़िया आठ रुपए, एक Copy पाँच रुपए, एक पेंसिल दो रुपए पचास Paise, एक रबड़ एक रुपए, एक टॉफी पचास Paise, एक बिस्कुट का पैकेट चार रुपए पचास Paise, एक केला एक रुपए पचास Paise, एक गिलास नींबू पानी तीन रुपए और एक गिलास दूध तीन रुपए पचास Paise. आइए अब दिए गए सवाल करें। यहाँ चलें, इस स्टोर में अपने आप ही सामान उठाकर खरीदना है। क, लिखकर देखे बिना कीमत का पता लगाओ। यहाँ पर आपने दिए गए सामान की कीमत रुपए और पैसे में लिखनी है। एक गेंद और एक खिलौना गाड़ी, रिक्त स्थान रुपए। एक Copy और दो पेंसिलें, रिक्त स्थान रुपए। दो केले और एक गिलास दूध, रिक्त स्थान रुपए। एक गुड़िया और एक गेंद, रिक्त स्थान रुपए। एक गिलास नींबू पानी और एक पैकेट बिस्कुट, रिक्त स्थान रुपए। पृष्ठ एक सौ तिरानवे। ख, कुल कीमत का पता लगाओ। एक खिलौना जिराफ, एक Copy और एक गिलास नींबू पानी, रिक्त स्थान रुपए। एक गिलास दूध, एक पैकेट बिस्कुट और एक केला, रिक्त स्थान रुपए। एक Copy, दो पेंसिल और दो रबर, रिक्त स्थान रुपए। दो लट्टू, तीन टॉफी और दो केले, रिक्त स्थान रुपए। ग, अगर तुम्हारे पास बीस रुपए का Not हो तो तुम क्या-क्या खरीद सकते हो? जैसे यहाँ पर यह सवाल करके दिखाया गया है। इसके आगे खाली स्थानों में तुम्हें अपने आप वस्तुओं के नाम लिखने हैं जिन्हें तुम बीस रुपए के एक Not से खरीद सकते हो। इसका उत्तर है एक खिलौना गाड़ी, एक गिलास नींबू पानी और एक केला। इसके बाद तुम चारों रिक्त स्थानों में उन वस्तुओं के नाम लिखो जिन्हें तुम बीस रुपए के एक Not से खरीद सकते हो। इस पृष्ठ के निचले भाग में बाईं तरफ एक चींटे का चित्र है जो कहता है, कुछ चीज़ें खरीदो। और दाईं तरफ़ एक खाली रसीद दी गई है, जिस पर लिखा है, रसीद सेल्फ सर्विस स्टोर। इस रसीद के चार कॉलम हैं। पहले कॉलम में लिखा है सामान, दूसरे में दर प्रति सामान, तीसरे में रुपए और चौथे में पैसे लिखा है। सबसे नीचे लिखा है कुल। घ, तुमने जिन चीज़ों को खरीदा, अब उसके लिए एक रसीद बनानी है। इससे पहले कि हम इसे जोड़ें, इसका अंदाज़ा लगाओ कि तुम्हें कितने पैसों की ज़रूरत होगी। उसके बाद पता करो कि कुल कितने पैसे हुए और देखो कि तुम्हारा अंदाज़ा कितना सही था। पृष्ठ एक सौ चौरानवे। मोनू ने नीचे दी गई रसीदें तैयार की। इन रसीदों की जाँच करो और अगर उनमें तुम्हें कोई गलती दिखाई दे तो उसे ठीक करो। यहाँ पर तीन रसीदें दिखाई गई हैं। पहली रसीद रसीद सेल्फ सर्विस स्टोर। सामान, एक गेंद, दर प्रति सामान, सात रुपए सात रुपए शून्य पैसे। सामान, तीन पेंसिल, दर प्रति सामान, दो रुपए पचास पैसे, रुपए सात, पैसे पचास। सामान, पाँच टॉफी, दर प्रति सामान, शून्य। रिक्त स्थान, रुपए, दो रुपए, पैसे पचास। कुल सत्रह रुपए, शून्य पैसे। दूसरी रसीद, सेल्फ सर्विस स्टोर, सामान, एक खिलौना गाड़ी, दर प्रति सामान, रिक्त स्थान, रुपए पंद्रह, पैसे शून्य। सामान, तीन गिलास दूध, दर प्रति सामान तीन रुपए पचास पैसे, रुपए दस, पैसे शून्य। सामान, चार नोटबुक, दर प्रति सामान पाँच रुपए रुपए बीस, पैसे पचास, कुल पैंतालीस रुपए शून्य पैसे। तीसरी रसीद, सेल्फ सर्विस स्टोर, सामान, एक खिलौना गाड़ी, दर प्रति सामान छह रुपए पचास पैसे, रुपए छह, पैसे पचास। सामान तीन पेंसिल, दर प्रति सामान दो रुपए पचास पैसे, रुपए सात, पैसे पचास। सामान सात टॉफी, दर प्रति सामान पचास पैसे, रुपए तीन, पैसे पचास।
सामान, एक बिस्कुट, दर प्रति सामान चार रुपए पचास Paise, रुपए चार, Paise पचास, कुल इक्कीस रुपए पचास Paise. इन्हें जोड़ो। क, बारह रुपए पचास Paise जमा तेरह रुपए शून्य Paise बराबर रिक्त स्थान। ख, पचपन रुपए पचास Paise जमा चौदह रुपए शून्य Paise बराबर रिक्त स्थान। ग, तीस रुपए शून्य Paise जमा इकतीस रुपए पचास Paise बराबर रिक्त स्थान। इन्हें घटाओ। क, बाईस रुपए पचास Paise घटा ग्यारह रुपए पचास Paise बराबर रिक्त स्थान। ख, एक सौ तीन रुपए पचास Paise घटा बासठ रुपए शून्य Paise बराबर रिक्त स्थान। ग, उन्नीस रुपए पचास Paise घटा सात रुपए शून्य Paise बराबर रिक्त स्थान। च, तुम्हारे पास तीस रुपए हैं, पता लगाओ तुम्हारे पास कितना पैसा बचेगा अगर तुम इन सामानों को खरीदते हो। एक गेंद, एक गुड़िया और एक खिलौना जिराफ। कुल कीमत रिक्त स्थान। पैसे बचे रिक्त स्थान। दो केले, एक पैकेट बिस्कुट और दो गिलास नींबू पानी। कुल कीमत रिक्त स्थान। पैसे बचे रिक्त स्थान। इसी पृष्ठ पर दाईं तरफ सबसे नीचे एक बच्चे का चित्र है जिसने अपने हाथ में एक गेंद, एक गुड़िया और एक खिलौना जिराफ को अपने हाथ में उठा रखा है। पृष्ठ एक सौ पचानवे। तीन कॉपियां, दो पेंसिलें और दो रबड़। कुल कीमत रिक्त स्थान, पैसे बचे रिक्त स्थान। यहां पर दो बच्चों का चित्र बना है जिनके हाथ में कुछ वस्तुएं हैं। अभ्यास का समय। क, तीन दोस्त मिलकर क्रिकेट का एक बैट और गेंद खरीदना चाहते हैं। बीना के पास अड़तालीस रुपए पचास Paise, रमन के पास पचपन रुपए पचास Paise और वेणु के पास अड़तीस रुपए हैं। कुल मिलाकर उनके पास कितने रुपए हैं? यहां पर तीन बच्चों को टेबल के पास बैठा हुआ दिखाया गया है। ख, हरि ने बासठ रुपए पचास Paise का रेलवे का टिकट लिया। उसने सौ रुपए का Not दिया। उसे टिकट के साथ कितने रुपए वापस मिलेंगे? यहां पर दो बच्चों को रेलवे टिकट आरक्षण केंद्र में खड़ा हुआ दिखाया गया है और एक बच्चा टिकट खिड़की से टिकट खरीदता हुआ दिखाई दे रहा है।
ग, गीता अपने दोस्तों के साथ बाजार गई। उसने अट्ठावन रुपए, सैंतीस रुपए और बाईस रुपए का सामान खरीदा। गीता के पास सौ रुपए का Not है। उसे बिल चुकाने के लिए अपने दोस्तों से और कितने पैसे लेने होंगे? इसी पृष्ठ के अंतिम भाग में गणित के कुछ चिन्ह बने हैं, जैसे जमा, घटा, गुणा, भाग, प्रश्नवाचक चिन्ह और साथ ही दो बच्चों के चित्र भी हैं जो अपने हाथ ऊपर उठाते हुए दिखाए गए हैं। पृष्ठ एक सौ छियानवे। मुंबई समाचार, कारखाने से बच्चों को छुड़ाया। एक चूड़ी बनाने वाले कारखाने में काम करने वाले दस छोटे बच्चों को आज छुड़ाया गया। एक संवाददाता और पुलिस ने उनका वहां बुरा हाल देखा। कारखाने में बच्चों से काफी मुश्किल काम कराए जाते थे। उन्हें एक दिन में केवल अस्सी रुपए मिलते थे। बच्चे अपने गांव के घर में वापस जाकर बहुत खुश हुए। वो एक खास स्कूल में जाएंगे ताकि वो अपनी उम्र के दूसरे बच्चों की तरह पढ़ना लिखना सीखें। बच्चों से इस तरह काम कराकर कारखाने का मालिक अपना पैसा बचाना चाह रहा था। अब पुलिस अपना काम करेगी। यहां पर एक कारखाने के गेट का चित्र है और उसके सामने कुछ बच्चे, एक संवाददाता और एक पुलिस अफसर को दिखाया गया है। चलो देखते हैं कि कारखाने वाले ने कितना पैसा बचाने की कोशिश की। एक बड़े आदमी को काम के लिए मिलना चाहिए बराबर पांच सौ तेरह रुपए रोज। एक बच्चे को दिए गए बराबर अस्सी रुपए रोज। एक व्यक्ति पर कारखाने ने बचाए पांच सौ तेरह घटा रिक्त स्थान बराबर चार सौ तैंतीस रुपए रोज। दस बच्चों पर कारखाने ने बचाए चार सौ तैंतीस रुपए गुणा दस बराबर रिक्त स्थान रुपए रोज। पता लगाओ, तुम्हारे इलाके में क्या ऐसी दुकानें और कारखाने हैं जहां छोटे बच्चों से काम कराया जाता है? इनमें से कुछ बच्चों से बात करो, उन्हें वहां कितना पैसा मिलता है? शिक्षकों के लिए निर्देश। जरूरी नहीं कि पैसे की समझ केवल खरीदने और बेचने को ही लेकर हो। शिक्षक इससे जुड़े हुए मुद्दों पर बच्चों के अपने अनुभवों के बारे में बात कर सकते हैं, जैसे मजदूरी और काम आदि। पृष्ठ एक सौ सत्तानवे। इस पृष्ठ पर एक रेल की पटरी और उस पर चलती हुई रेलगाड़ी का चित्र बना है। ये रेलगाड़ी जलपाईगुड़ी से गुवाहाटी जा रही है। नई जलपाईगुड़ी से गुवाहाटी तक रास्ते में नया माल, अलीपुरद्वार और ग्वालपारा स्टेशनों के चित्र भी हैं।
रेल यात्रा। ये रेल नई जलपाईगुड़ी से गुवाहाटी तक जाती है। रास्ते में ये नया माल, अलीपुरद्वार और ग्वालपारा स्टेशनों पर रुकती है। अलग अलग स्टेशनों के लिए रेल टिकट की कीमतें नीचे तालिका में दिखाई गई हैं। यहाँ पर एक तालिका बनी है, जिसके तीन भाग हैं। पहले में लिखा है, नई जलपाईगुड़ी से दूरी, किलोमीटर में। दूसरे में लिखा है, स्टेशन, और तीसरे में लिखा है, किराया रुपए में। आइए, अब तालिका पढ़ते हैं। नई जलपाईगुड़ी से नया माल स्टेशन तक की दूरी सत्तावन किलोमीटर और किराया बारह रुपए पचास पैसे। नई जलपाईगुड़ी से अलीपुरद्वार स्टेशन तक की दूरी 175 किलोमीटर और किराया अट्ठाईस रुपए। नई जलपाईगुड़ी से ग्वालपारा स्टेशन की दूरी तीन सौ छियासठ किलोमीटर और किराया उनचास रुपए पचास पैसे। नई जलपाईगुड़ी से गुवाहाटी स्टेशन तक की दूरी चार सौ पचानवे किलोमीटर और किराया बासठ रुपए पचास पैसे। पृष्ठ एक सौ अट्ठानवे, दूरी का पता लगाओ। क, नया माल से गुवाहाटी तक रिक्त स्थान। ख, नया माल और ग्वालपारा के बीच रिक्त स्थान। ग, अलीपुरद्वार से गुवाहाटी तक रिक्त स्थान। घ, नया माल और अलीपुरद्वार के बीच रिक्त स्थान। और च, ग्वालपारा से गुवाहाटी तक रिक्त स्थान। टिकट की कीमत का पता लगाओ। क, भूपेन को नई जलपाईगुड़ी से अलीपुरद्वार जाना है। उसका टिकट कितने का होगा? रिक्त स्थान। ख, इंदिरा को नई जलपाईगुड़ी से ग्वालपारा जाना है। उसे टिकट के लिए कितने पैसे देने होंगे? रिक्त स्थान। ग, देबू, सीमा और गोविंद नई जलपाईगुड़ी से नया माल तक जा रहे हैं। तीन टिकटों के लिए उन्हें कितने पैसे देने होंगे? रिक्त स्थान। उन्होंने टिकटों के लिए पचास रुपए का Not दिया। उन्हें कितना पैसा वापस मिलेगा? रिक्त स्थान। इस पृष्ठ के अंतिम भाग में कुछ बच्चों को पेड़ के आसपास हँसते हुए दिखाया गया है और वो कहते हैं, अरे वाह, हमें हमारी रेल के टिकट मिल गए। हाँ मिल गए मिल गए। पृष्ठ एक सौ निन्यानवे। कैंची करे काम। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर की तरफ़ बाईं ओर पाँच टुकड़ों वाला Tangram का चित्र है।
और दाहिनी तरफ़ सात टुकड़ों वाला एक Tangram का चित्र है। पाँच टुकड़ों वाला Tangram, पेज छियासठ। इस Tangram के पाँच भाग हैं, जिस पर एक, दो, तीन, चार और पाँच Sankhya लिखी है। ये त्रिभुज, वर्ग, चतुर्भुज आदि के आकार में हैं। सात टुकड़ों वाला Tangram, पेज सड़सठ। इस Tangram पर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह और सात Sankhya लिखी है। ये त्रिभुज, चतुर्भुज, वर्ग इत्यादि के आकार में हैं। इन टाइलों को काट निकालो और कार्ड पर चिपकाओ। हर Tile की बहुत सारी छापें बनाओ और इनसे फर्श को ढको। यहाँ पर तीन प्रकार की टाइलों के चित्र हैं। तुम इन्हें काटकर इनकी छापें बनाकर इनसे फर्श को ढक सकते हो। इस पृष्ठ के अंतिम भाग में कुछ नोटों के चित्र हैं, जैसे पाँच सौ रुपए का एक Not, सौ रुपए का एक Not, पचास रुपए का एक Not, बीस रुपए का एक Not, दस रुपए का एक Not, पाँच रुपए का एक Not और दो रुपए का एक Not. इन्हें काट निकालो और रुपए पैसों के खेल में इस्तेमाल करो। इसी के साथ चौदहवां पाठ Rupey Aur Paise अब यहीं समाप्त होता है। स्वर प्रवीण शर्मा, तकनीकी समन्वयक बटिलेंग लिंगदोह, ध्वनियांकन मयंक कुमार, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन और निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.